रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
Namaskar Dosto Jai Mata Di। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 फ़रवरी बुधवार के कुंभ और तुला राशि फल के बारे में कि यह दिन इन राशि वालों के लिए कैसा रहने वाला है, किन चीज़ों से इन्हें बचना है, किन चीज़ों से इन्हें सावधान रहना है, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की जानकारी आपको देंगे। तो अगर आपकी भी राशि कुंभ या तुला है तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बता दें कि इस दौरान अपनी भावनाओं को जितना हो सके आप काबू में रखें। भावुकता की अधिकता की वजह से आप अपना नुकसान कर सकते हैं, यानी कि जितना हो सके आप इस दौरान इमोशनल ना हो। आप में यह बात देखी गई है कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा इमोशन से भरे होते हैं, बहुत ही ज़्यादा इमोशनल आप लोग होते हैं, तभी लोग आपका फ़ायदा भी उठा लेते हैं। इसलिए दोस्तों, जितना हो सके आप लोग इस दौरान इमोशनल ना बने और जो भी फैसला आप करें अपनी सोच और समझ के साथ ही करें, अन्यथा आपको नुकसान भी हो सकता है। साथ ही साथ दोस्तों, जितना हो सके लोगों की बातों पर आप इस दौरान ध्यान ना देकर अपने कार्यों में व्यस्त रहें। इस समय आप जमकर मेहनत करें, परिश्रम करें और जितना हो सके लोगों की बेकार की बातों पर ध्यान बिल्कुल भी ना दें। दोस्तों, बता दें कि इस दौरान घर में अव्यवस्था की वजह से बच्चों की पढ़ाई में व्यवधान आ सकता है। समय कुछ मुश्किलों वाला रह सकता है, परंतु किसी अनुभवी व्यक्ति की मदद से रास्ते आपके आसान भी हो जाएंगे और सरकारी कार्यों में भी आपको सफलता मिलेगी। घर का माहौल इस दौरान सुकूनदायक आपके लिए रहेगा। व्यवसाय में अच्छे ऑर्डर आपको मिल सकते हैं और वे आपके लिए फ़ायदेमंद भी रहेंगे। इस समय बिजनेस में बदलाव की संभावनाएं बन रही हैं। प्रतिष्ठित लोगों से आपकी मुलाकात होगी। नौकरी में मन अनुकूल स्थान पर ट्रांसफ़र की संभावना भी बन सकती है। वैवाहिक संबंधों में इस दौरान हालांकि तनावपूर्ण स्थितियां बन सकती हैं। बेहतर होगा कि एक दूसरे की भावनाओं को समझने का प्रयास करें। लव पार्टनर को कोई उपहार देना आपके लिए इस दौरान उचित रहेगा। स्वास्थ्य आपका इस दौरान उत्तम रहेगा। सिर्फ तनाव वाली स्थितियों से आप जितना हो सके दूर रहें, स्ट्रेस से दूर रहें, तनाव से दूर रहें। कुछ समय अगर हो सके तो प्रकृति के सानिध्य में भी आप व्यतीत ज़रूर करें।
दोस्तों, बता दें कि इस दौरान कुछ कामों में मनचाहा बदलाव आपको दिखने के बाद भी परिणामों की चिंता हो सकती है। करीबी व्यक्ति द्वारा बोली गई बातों पर विश्वास रखना आपके लिए ज़रूरी होगा। जी हाँ जी हाँ, तभी आपकी मानसिक तकलीफ कम हो सकती है। दोस्तों, इस दौरान काम से संबंधित बातें सरलता से होती हुई नज़र आएंगी, फिर भी आपको अधिक मेहनत करने की ज़रूरत पड़ सकती है। रिलेशनशिप से संबंधित कन्फ्यूजन आपको महसूस हो सकती है। नींद से संबंधित बेचैनी तनाव की वजह हो सकती है, इसलिए जितना हो सके स्ट्रेस और तनाव से आप दूर रहें और अपना ख्याल रखें। दोस्तों, कुल मिलाकर किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति की मदद करना इस दौरान आपको हार्दिक खुशी देगा तथा आपसी संबंधों में भी आपकी नज़दीकियां आएंगी। आध्यात्म को जानने में भी रुचि आपकी बढ़ेगी। इस दौरान सामाजिक कार्यों में आपकी व्यस्तता बनी रहेगी तथा एक नई पहचान भी आपको हासिल होगी। अगर प्रॉपर्टी से संबंधित कोई कार्यवाही चल रही है तो उसमें कुछ विलंब होने की संभावना है। हालांकि धैर्य और संयम से प्रयास आप करें, जल्द ही आपको सफलता मिलेगी। कोई महत्वपूर्ण वस्तु की चोरी होने या रख कर भूलने की स्थिति आपकी बन रही है। बेहतर होगा कि अपनी चीज़ों की संभाल आप खुद ही करें। बात करें अगर व्यवसाय की, तो इस वक्त किसी भी तरह की यात्रा को स्थगित रखें। कार्य क्षेत्र पर ही अपने ध्यान दें। पब्लिक डीलिंग और मीडिया संबंधित कामों में बहुत ध्यान दें। इस समय फ़ायदा होने की संभावना है। ऑफिस का माहौल पॉजिटिव रहेगा। अधिकारियों के साथ संबंध आपके मजबूत होंगे। दोस्तों, बता दें कि इस दौरान काम सफल होने के बाद भी व्यर्थ की चिंता आपको रह सकती है। आपकी मेहनत और लगन बढ़ती हुई नजर आ रही है। इस कारण किसी भी काम की जिम्मेदारी लेने से आप डरेंगे नहीं। आर्थिक बातों से संबंधित गंभीरता आपकी बढ़ने लगेगी। अपने व्यवहार में पारदर्शिता रखकर काम करते आपको रहना होगा। काम से संबंधित लिए गए शॉर्टकट्स की वजह से नुकसान भी आपको हो सकता है। लव लाइफ की अगर हम बात करें तो आपके गैर जिम्मेदार बर्ताव की वजह से जिम्मेदारी का बोझ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इस दौरान आपके परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा। किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति से व्यवहार करते समय मर्यादा का ध्यान जरूर रखें। स्वास्थ्य की अगर हम बात करें तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। शारीरिक और मानसिक थकान की वजह से कुछ कमज़ोरी महसूस आपको हो सकती है। बदन दर्द और कमज़ोरी तकलीफ दे सकती है, इसलिए अपना ख्याल रखें। दोस्तों, उपाय की अगर हम बात करें तो आप इस दौरान भगवान शनिदेव जी के आगे तिल के तेल का दीपक ज़रूर जलाएं। साथ ही साथ इसी के साथ शाम के वक्त भगवान गणेश जी के आगे सरसों के तेल का या फिर घी का दीपक ज़रूर जला दें, यह आपके लिए शुभ रहेगा। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय श्री गणेश ज़रूर लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दें।